डॉप 3 स्मार्फ़ून अडर 34000 तो बैं अगर आपका बनलेach 34000 असे अड़िखी की बात करेंगे, जादे समय खराब नहीं हिरते बात करते हैं, नमबर 5 की इसके display quality भी अपर मिल जाती है तो Samsung के phones की खासियत होती है इनके display quality बहुत अच्छी होती है long pantry life मिल जाता है and इनका जो privacy system होता है Apple's के smart phones का and Samsung के smart phones का भूव बहुत ही ज़्यादा सही होता है अगर आप अपनी privacy में कोई भी photos वीडियो रखना जाते हो आप normally easily रख सकते हो इसमें आपको super amulet display मिल जाते है जो की 120 refresh rate के साथ देखने को मिलती है जो की आपको gorilla glass 5 की protection के साथ देखने को मिल जाते है और प्रेदिंग system की बात को आपको android 11 देखने को मिल जागा तीन वेड में smart phone देखने को मिलता है 30 fps पर 32 map excel के आपको selfie देखने को मिल जागी selfie में भी आप 4K वीडियो शूट कर सकते हो 30 fps बठी है आपको 4500 mAh की बैटरी देखने को मिल जाते है 25 वोड का आपको fast charger मिल जागा प्लस IP67 water and dust resistance रेटिंग देखने को मिल जाते है मतलब आपका जो smart phone होगा वो waterproof होगा आप एक मीटर तक इसको पानी में dip करके रख सकते हो आदे गंडे तक आपका phone बिलकुल भी खराब नहीं होने वाला तो यार main specification तो मैंने आपको बता दिया Samsung Galaxy A52 के phone नया लौंच होगा है प्लस बहुत ही जादा सही है specification के according देखा जाए तो आपको बहुत ही जादा तगड़ा मिल जाता अगर आपको camera के according smart phone चाहिए अगर आपको gaming करने या multi-dasking करने या अच्छा design चाहिए अच्छे color चाहिए मतलब अगर आपको एक fully loaded like smart phone चाहिए तो Samsung Galaxy A52 आपके लिए perfect deal हो जगता अगर आपने अपकी तक नहीं चागड़ किया था एक पर आप चागड़ कर लेना link वगारा मैंने प्रवाइड किया आपको description box में देखने को मिल जागा तो एक पर आप चागड़ जरूर करना Samsung Galaxy A52 को अभी जादेज हमें खराब नहीं करते हैं कि इसका जो design है जैसके जो colors है यो वो आपको इतने अपर नहीं देखने को मिलते हैं so that's why मैंने इसको number 4 पर रखा लेकिन अगर मैं specification के according देखो तो यार ये smartphone बहुत ही ज़्यादा तगड़ है आपको 5G smartphone देखने को मिल जाता है तो आप इस smartphone के और जा सकते हो आपको Snapdragon 865 processor देखने को मिल जाता है जो कि बहुत ही जगदा तगड़ायाए पर ये अगर आपने hardcore gaming करनी है आप easily normally कर सकते हो 7 nanometer technology के साथ बेस आपको Super AMOLED display मिल जाती है जो कि 90 refresh rate के साथ देखने को मिल जाता है आपको selfie में 4K option नहीं मिलता आपको 1080p ही देखने को मिलता है आपको 4200 mAh की battery देखने को मिल जाता है प्लस आपको 65W का fast charger देखने को मिल जाता है प्राइस मैंने आपको पहले भी पिता दिया जो 6GB वेड़ेड़ आपको 35,000 के budget में प्राइस देखने को मिल जाता है अगर आपने 12GB तक भी जाना है तो भी आप जा सकते हो लेकिन उसका price increase हो जाएगा तो यार मेन स्पेसिविकेशन मैंने बता दिया आपको Realme X50 Pro के तो भी अगर आपको Realme लगरो आपके लिए ये smartphone perfect deal हो जेगा सबसे पहले में बता दो भी अगर आपका बज़र 35,000 के बज़र वेच में आपको 128GB storage के साथ ये smartphone देखने को मिल जाता है तो भी अगर आप Apple lover हो तो आप इस smartphone के और जा सकते हो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि smartphone में एक minus point देखने को मिलता है minus point service की battery है तो भाई अगर आप gaming करोगी यह multi-tasking करोगी जागर आप video shoot करते हो फोटो shoot करते हो तो इसकी जो battery है वो बहुत ही जलदी कम हो जाते है लेकिन इसका पुरसासर तगड़ा है जो कि आपको A30 बान चिपसाट के साथ देखने को मिलता है तो भाई अगर आपने gaming करने है आप इजली नॉबली कर सकते हैं आपको IP67 water and dust resistance rating मिल जाती है तो waterproof smartphone अगर पानी करा गिर भी जाता है तो कोई भी problem issue आपको नहीं आने वाला यह 3GB RAM के साथ देखने को मिलता है एंड इसके storage variant आपको 3 देखने को मिलता है 64GB storage 128GB storage 256GB storage मैं आपको कहना जाता हूँ अगर आपने iPhone SE की और जाना है आपने minimum 128GB storage की और जाना ही जाना है ठीक है जो कि आपके long time बिड़ काम आजेगा है so that's why मैं आपको कह रहा हूँ तो आगे बात करते हैं तो अभी मैंने आपको iPhone SE के बारे में बता दिया आगे बात करते है नमबर टू की नमबर टू की बात करूं नमबर टू पर यार मैंने रखाया MI10T को तो सबसे पहले पर मैं आपको पता देना चाहता हूँ कि आपको 5G smartphone देखने को मिल जाता है यह दो बेट में देखने को मलता है 6GP RAM के साथ एंड 8GP RAM के साथ आपको पुरसासर बहुत ही जादा तगरा मिल जाता है यह अब हैं आपको 30,000 के अप्राइस की आपको 30,000 क देखने को मिल जाता है आप ही बात करते हैं प्राइस रेंज की तो आप अगर स्मार्टफून के ओर जाना जाते हो आप इस स्मार्टफून के और जा सकते हो विकाज आपको पूरा लोड़िड मेल जाता है मतलब यह अगर आप ने गेमिंग भी कर नहीं है के अकॉरिंग स्मार्ट फून चाहिए स्लेमें इंड स्टारिस डिजान चाहिए कल रूगरा भी अगर आपको मैटर कारते हैं आप सबी के लिए पॉफर डीड हो जा सकते हो स्म चीबी रांप के साथ एंड ट्वयल अप्जीव एंड के साथ जो पी आपके पज़्ट बैटा है आप उसके और जा सकते हो जो स्मार्ट फून आपको आपको देखनी को मिलेगा है एंड इसके कलर रहे हैं लेकिन और उरंज कलर में यह जादा सूद करता है तो यह अगर आ आपको टॉप फाइब स्मार्टफून बताते हैं जो कि आपको थरी फाइब सकते हो अभी बात करते हैं इन में से कौन सा लेना जाए तो पही अगर मैं आपकी जगा होता मैं जाता सामसिंग ग्लाक्सी अफिफिट टू कि अबसे पहले वो नया लॉंच वरस के इसका डिजाइन लुक रखना बहुत प्यारा सुपर अमुलेट डिस्प्ले मिल जाती है यह प्लस जो प्राइबसी सिस्तम होता है ना संग के फून का वह बहुत ही ज्यादा अपर होता है अपको लेकिन अगर आपने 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 डिस जाइन वह पहुत ज्यादा सही है तो आप देख लिए जो भी आपको आपको सही लगता है आप लेश्यक्ति लेकिन अगर मैं आपकी जगा होता मैं जाता सामसंग गलाक्सी एक तो यह अब मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खतम अगरी आपको मेसे लीचि लिगे आपको देखने और वीडियो गोशरे और ख्यापते छिए विदियू करण दोस्तों की बीशका निकस्क्ति को पेशिए आपको यह विडियो को शते की कारता। तो कर सकते हुआ और दो पिन आक्स वीडियो नियू MAX Kcks.